Warm welcome dear students. आज के लेक्चर में डिस्कस करना है हमने जो ऑब्जेक्टिव टेस्ट आपका लास्ट संडे हुआ है EMI और एसी का। जो बच्चों वीडियो देख रहे हैं उनके लिए पहले मेरा जेंटल एडवाइस है कि जिन बच्चों को प्रीवियस नॉलेज है, previous knowledge of Faraday's law, Lenz's law, self and mutual induction, transformers, AC generator, जो कि EMI AC के बेसिक्स हैं, फिर एसी में root mean square value of AC, series LCR circuit, उसमें capacitor, inductor, resistance, voltage, current का phase difference and lastly average power in AC. ये सभी का जब बेसिक नॉलेज है तो ये लेक्चर समझ आएगा। तो जिन्होंने अभी ये नहीं किए हुए हैं उनके लिए लेक्चर ये नहीं है, तो वो पहले जो बेसिक नॉलेज है वो एक्वायर करिए, फिर ये क्वेश्चन समझाएँगे। आज के टॉपिक में सिर्फ न्यूमेरिकल्स हैं जो कि जेईई मेन, जेईई एडवांस और नीट के एग्जाम में आते हैं। तो बच्चों का टेस्ट हुआ था संडे को, उस टेस्ट का ही डिस्कशन है। जिनको बेसिक्स क्लियर है उनको आराम से समझाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, they must continue till end. और जिन बच्चों ने टेस्ट दिया है वो अपने प्रॉब्लम देख लीजिए, कहाँ कहाँ पे आपके ग्रे एरियाज़ हैं, वीक एरियाज़ आपके कौन से हैं, उनको चेक करिए और फिर साथ साथ में रेक्टिफाई भी कर लीजिए कि प्रॉब्लम आपको कहाँ कहाँ पे आ रही है। चलिए, सबसे पहला क्वेश्चन था, दो कंडक्टिंग रिंग थे, एक का रेडियस था आर और एक का रेडियस था थ्री आर, एक का रेडियस are, एक का रेडियस थ्री आर, और ये दोनों रिंग मैग्नेटिक फील्ड में अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं। एक की वेलोसिटी है v, दूसरे की वेलोसिटी है टू we, एक की वेलोसिटी v, दूसरे की वेलोसिटी टू we. मैं आपको एक पुराना क्वेश्चन दिखा रहा हूँ, उसी के साथ इस क्वेश्चन ने सॉल्व होना है। नीचे ये जो वॉल है ये कंडक्टिंग है, surface S is a conductor. तो दो कंडक्टिंग रिंग्स हैं, पी एंड क्यू, रेडियस है आर एंड थ्री आर, एक का रेडियस are, एक का थ्री आर, और वो मूव कर रहे हैं अपोजिट डायरेक्शन में with velocities v and two v, और उनका जो कांटेक्ट है वो एक कंडक्टिंग सरफेस पे है। तो अगर यहाँ पे एक मैग्नेटिक फील्ड बी हो uniform, which is perpendicularly directed into the plane of the paper, या कहिए प्लेन ऑफ द स्क्रीन, या कहो perpendicular to plane of the rings, एक ही बात है। तो जो हाईएस्ट पॉइंट्स हैं इन रिंग्स के, टॉप मोस्ट पॉइंट, इसको मान लीजिए पी बोल देते हैं, इसको क्यू बोल देते हैं, तो इनमें कितना पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप होगा ड्यू टू दिस मोशन। तो मैंने एक पुराना क्वेश्चन आपको करके दिया था, मैं पहले उसी को एक बार डिमॉन्स्ट्रेट कर दूं तो ये नया भी निकल आएगा। तो मैंने आपको समझाया था कि एक नीचे कंडक्टिंग अगर रॉड हो, उसके साथ कांटेक्ट में दो रिंग्स हों, इस तरह क्वेश्चन था। बस मैंने उस दिन वेलोसिटी जो है दोनों की सेम रखी थी, we each, यहाँ पे वेलोसिटी डिफरेंट है, फॉर्मूला सेम ही लगने वाला है, नो डाउट।
चलिए, एक रिंग गया लेफ्ट को, एक रिंग गया था राइट को, लेकिन दोनों की वेलोसिटी हमने v रखी हुई थी। इसको भी ठीक कर देते हैं, अब देख लेते हैं क्या क्या चेंज आएगा। तो जब ये वाला रिंग बेटा राइट हैंड साइड को जाएगा, छोटे वाला लेफ्ट को जाएगा, तो आपने फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल से निकालना है कि जो इलेक्ट्रॉन्स का मोशन है या पॉजिटिव चार्ज का motion due to Lorentz force वो किधर को होगा। तो अगर हम लेफ्ट हैंड रूल अप्लाई करें बड़े वाले रिंग को, आप अपने हाथ को बेटा लेफ्ट हैंड को होल्ड करिए, क्रॉसेज मतलब जो मैग्नेटिक फील्ड है, आप अपने राइट हैंड की फोर फिंगर को इनटू द स्क्रीन कर लीजिए, करके देखिए तो ज़्यादा सही रहेगा। और जो आपकी सेंट्रल फिंगर है उसको राइट को कर लीजिए, क्योंकि बड़े वाले रिंग ने राइट की ओर जाना है। तो चेक कर लीजिए आपका जो थंब है वो अपवर्ड्स पॉइंट कर रहा होगा। एग्री है सारे बच्चे? ठीक है। तो ऊपर की तरफ बेटा पॉजिटिव चार्ज आएगा, लेकिन इलेक्ट्रॉन्स मूव करते हैं तो ऑब्वियस है वो नीचे की ओर आ जाएंगे। तो इलेक्ट्रॉन यहाँ इकट्ठे हो जाएंगे। अगर पॉजिटिव चार्ज फ्लो हो सकता, प्रोटॉन्स जो कि होते नहीं हैं, तो वो ऊपर इकट्ठे होने थे, तो ऊपर इस पे पॉजिटिव वोल्टेज आएगी, नीचे नेगेटिव वोल्टेज आएगी। पॉजिटिव चार्ज होता वो ऊपर की ओर मूव करेगा, लेकिन इलेक्ट्रॉन्स मूवेबल हैं, जो कंडक्शन इलेक्ट्रॉन्स हैं वो नीचे को आएंगे, तो यहाँ पे माइनस चार्ज डेवलप हो जाएगा। सेम लॉ आप फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल इस वाले रिंग को लगाएंगे तो इसने मूव करना है लेफ्ट हैंड साइड को, तो फील्ड अंदर को और अपनी सेंट्रल फिंगर को अब आप लेफ्ट को कर लीजिए। देखिए थंब नीचे को पॉइंट करेगा, तो नीचे की तरफ को आएगा positive charge, that is electron जाएंगे ऊपर की तरफ। तो सबसे पहले इसमें डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड ईएमएफ किधर को बनेगा वो देखने वाला है। तो जैसा बताया मैंने, इस पे ऊपर पॉजिटिव जाके डिपॉजिट हो जाएगा, इसके ऊपर जाके नेगेटिव डिपॉजिट होगा। तो अगर ऊपर पॉजिटिव गया, नीचे यहाँ पे नेगेटिव आएगा, इसका ऊपर नेगेटिव गया तो नीचे यहाँ पे पॉजिटिव आएगा। चलिए, हमने उस दिन यहाँ पे लिखा था इसका रेडियस टू आर, बट यहाँ पे क्वेश्चन में रेडियस are दिया हुआ, इतना ही फ़र्क है। और हमने वेलोसिटी ली थी दोनों की v each v each, but यहाँ पे वेलोसिटी डिफरेंट है we and to we. चलो मैं इसको थोड़ा सा फॉर्मूले करेक्ट करके लिख दूंगा और नया आंसर भी आ जाएगा। तो क्वेश्चन था कि अगर पॉइंट है P और एक पॉइंट है Q, इन दोनों पॉइंट्स में कितना पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप हुआ, that was the question. तो अगर हम जैसे अपने टॉर्च में या रिमोट में हम सेल डालते हैं, तो हम एक सेल का पॉजिटिव दूसरे सेल के नेगेटिव से जोड़ देते हैं ताकि दोनों के ईएमएफ प्लस हो जाए। एक सेल का पॉजिटिव अगले सेल के नेगेटिव से जोड़ते हैं ताकि दोनों वोल्टेज ईएमएफ ऐड हो जाए। तो बेटा यहाँ भी जरा ध्यान से देखो, एक सोर्स ऑफ ईएमएफ का नेगेटिव दूसरे के पॉजिटिव से जोड़ा गया है, तो ये दोनों वोल्टेजेस आपस में ऐड होने हैं। तो यहाँ पे जितने वोल्ट बनेंगे और यहाँ पे जितने वोल्ट बनेंगे हमने वो ऐड करने हैं। और जब कोई कंडक्टर मैग्नेटिक फील्ड में मूव करता है तो उसकी शेप मैटर नहीं करती, शेप चाहे जैसी मर्जी हो। शेप आप सोचिए अगर मान लीजिए ऐसा टेढ़ा मेढ़ा शेप भी हो तो भी चलेगा। शेप अगर एग्जैक्टली एक सिलेंडर हो लेंथ एल का वो भी चलेगा। इन सभी में बताया था आपको सेम ईएमएफ इंड्यूस होता है, वेलोसिटी we से ये इधर जाए, ये जो मैंने लूप ड्रॉ किया इरेगुलर ये भी वेलोसिटी we से इधर जाए, और ये अपना पूरा जो कंडक्टर है ये रिंग की शेप में ये भी वेलोसिटी we से राइट को जा रहा है। तो इररिस्पेक्टिव ऑफ द शेप इसकी सिर्फ हमने हाइट देखनी है, यानी कि वो लेंथ देखनी है जो वेलोसिटी को राइट एंगल पे है। तो वेलोसिटी को राइट एंगल पे इसका डायामीटर है और डायामीटर ऑब्वियस इसका होगा सिक्स are, और इधर इसका डायामीटर रेडियस अगर आर है तो डायामीटर होगा टू are, ये टू are ठीक लिखा हुआ है डायामीटर। ये रेडियस था थ्री are, इसका रेडियस थ्री are है, तो बेटा हमने जो सो कॉल्ड डायामीटर उसको सिक्स are लिख लेना है। तो लेंथ जो है वो सिर्फ वही मैटर करती है। और इंड्यूस्ड ईएमएफ का फॉर्मूला लिखा था हमने बी एल वी, तो यही फॉर्मूला लगाना है। दो ईएमएफ लेकिन बनेंगे और दोनों को हमने करना है प्लस। तो अगर मैं बात करूं बड़े वाले रिंग की, बड़े वाले रिंग में मैग्नेटिक फील्ड तो बी था, लेकिन उसकी जो वेलोसिटी थी वो वी थी और उसका डायामीटर वो हुआ बेटा सिक्स are. तो ये तो हो गया बड़े वाला रिंग का वोल्टेज, दोनों वोल्टेज हमने ऐड करने हैं। छोटे वाले रिंग का जो वोल्टेज है वो आएगा बी, लेकिन वेलोसिटी थी two V, B into V into L की जगह पे लिखेंगे टू are. तो देख लेंगे आप B V R, B V R दोनों जगह है, यहाँ पे टू इंटू टू फोर आएगा, यहाँ पे सिक्स आएगा। सिक्स में फोर ऐड करेंगे तो answer ten B V R आएगा। So simple. चलिए क्लियर हो गया होगा। So correct option is ten B V R, right. अब मैं एक्स्ट्रा इरेज कर रहा हूँ, जिन्होंने नोट डाउन करना है थोड़ा सा वीडियो को पीछे कर लेना। तो उस दिन जो मैंने कराया था आपको that was, इसमें बेटा एक का रेडियस था टू are, इसलिए हमने डायामीटर को फोर are लिख लिया था, थोड़ा सा फर्क है बस। और दोनों की वेलोसिटी लेकिन वी थी उस दिन। और ये वाला जो था इसको लिखा था हमने बी इंटू यहाँ पे लिखना था सिक्स are, तो सिक्स बी वी आर और फोर बी वी आर को ऐड किया, उस दिन भी answer ten B V R आया था। ये मैंने करेक्शन आपको बता दिया था कि यहाँ पे आपको फोर नहीं लिखना था, यहाँ पे सिक्स लिखना था। चलिए ठीक कर देते हैं इसको, यहाँ पे सिक्स आना था। चलिए कॉन्सेप्ट मेरा काम है कॉन्सेप्ट को समझाना, कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया तो क्वेश्चन किसी और शेप में भी होगा, डाटा डिफरेंट होगा तो भी आप निकाल पाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन था, एक सेमी सर्कुलर कंडक्टिंग रिंग है, सेमी सर्कुलर कंडक्टिंग रिंग, उसको वाई जेड, ये बेटा एक्स एक्सिस इसमें इधर है, उसको वाई जेड प्लेन में प्लेस किया गया है और मैग्नेटिक फील्ड एक है जो कि जेड की डायरेक्शन में है। तो क्वेश्चन है इसमें इंड्यूस्ड ईएमएफ कब डेवलप होगा, जब इसको सेमी सर्कल को किधर को मूव करें। तो मैंने आपको एक सिंपल सी बात बताई हुई है, वो ये कि अगर हमें इंड्यूस्ड ईएमएफ डेवलप करना है एक कंडक्टर के अक्रॉस, तो वो कंडक्टर का मोशन ऐसे होना चाहिए कि वो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को कट करता हुआ जाए, फील्ड लाइंस को काटे वो। जैसे मान लो फील्ड लाइंस को समझो कि वो धागे की बनी हुई है और आपको एक नाइफ दे दिया, उस नाइफ से आपने वो फील्ड लाइंस यानी धागे काटने हैं, तो कैसे मूव करोगे कंडक्टर को। तो मैंने आपको बताया था जो अपना फैराडेज लॉ का डेरिवेशन था, उसमें एक फॉर्मूला अपना आया था बी वी एल, अभी यूज़ किया पिछले क्वेश्चन में भी। तो मैग्नेटिक फील्ड का direction B, length of the conductor और वेलोसिटी, ये आपस में परपेंडिकुलर होने चाहिए। तो जरा ध्यान से देखिए, मैग्नेटिक फील्ड तो आपको दे दिया जेड के अलॉन्ग, है ना, जेड के अलॉन्ग दे दिया, और जो कंडक्टर का प्लेन है वो है वाई जेड प्लेन, और इसका जो डायामीटर है जिसको हम एल कंसीडर करेंगे वो ये वाला है बेटा। तो जो लेंथ है कंडक्टर की वो बेसिकली वाई एक्सिस के अलोंग है। तो बेटा तीनों चीज़ें आपस में राइट एंगल पे होनी चाहिए, तो एक जेड के अलोंग हो गई, एक वाई के अलोंग होगी, तो एक ही एक्सिस बची है एक्स। तो जो कंडक्टर है वो एक्स एक्सिस के अलोंग मूव होना चाहिए, यानी उसकी जो वेलोसिटी है ना, अगर मुझे कंडक्टर यहाँ ड्रॉ करना है तो वो कंडक्टर एक्स एक्सिस के अलोंग इधर को या पीछे को भी जा सकता है, वो भी चलेगा। एक्स के अलोंग चलना चाहिए, इधर पॉजिटिव एक्स एक्सिस या फिर नेगेटिव एक्स एक्सिस, चाहे आगे को आ जाए चाहे पीछे को चला जाए, दोनों तरफ से ठीक है बेटा। तो हमारा जो आंसर है उसमें एक्स डायरेक्शन आना जरूरी है, तो एक्स वाला ऑप्शन एक ही है, that is option number one. तो इसका सही ऑप्शन था आंसर ऑप्शन नंबर वन। तो पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन हो या नेगेटिव एक्स डायरेक्शन हो, वो भी लिखा हुआ वो भी चलेगा, दोनों में से कोई भी। थर्ड क्वेश्चन था, एक रॉड है जिसका लेंथ है ten centimetre, two plus three five, और बीच में ये थोड़ा सा और पार्ट है, इसको फाइव सेंटीमीटर लिख लेते हैं। और रॉड जो है वो कंडक्टिंग और नॉन कंडक्टिंग मटेरियल की बनी हुई है। जो शेडेड पार्ट है ना ये वाला, ये नॉन कंडक्टिंग है, यानी यहाँ पे एक लकड़ी का पीस लगा हुआ है, ये आयरन है स्टेटस से, और ये भी आयरन है। इसको घुमाया at the rate of ten radian per second, omega का वैल्यू आ गया about point O, O point के अबाउट रोटेट करना है, यानी जो पॉइंट ए है वो एक सर्कल में चलेगा जिसका रेडियस होगा टेन सेंटीमीटर।
और जो पॉइंट बी है वो भी घूमेगा in a circle of radius seven centimetre. हमें निकालना है, क्योंकि जो तीन फॉर्मूले हमने निकाले थे फैराडेज लॉ की डेरिवेशन में, एक तो था बी एल वी, अगर रोटेशन हो रहा है वो तो था स्ट्रेट लाइन में मोशन हो, जैसे एरोप्लेन वाला केस था। अगर मोशन एक सर्कल में हो रहा है उस केस में याद करो B into area covered per second. तो ये जो कंडक्टर है ए बी, इसने एक साइकिल में ये वाला एरिया कवर करना है। तो ये एरिया निकालने के लिए बड़े सर्कल के एरिया में से छोटे सर्कल का एरिया माइनस कर लेंगे। तो फॉर्मूला हम जो यूज़ कर रहे हैं वो है induced EMF equal to B into D A by D T. तो ये एरिया जो मैंने रेड से अभी शेड किया है, ये एरिया होगा पाई रेडियस का स्क्वायर बाहर वाला, बाहर वाले सर्कल का एरिया माइनस अंदर वाले का एरिया, पाई पाई कॉमन निकाल दिया तो pi into seven square divide by एक चक्कर में जो टाइम लगता है उसको टाइम पीरियड कहते हैं। हाँ, अब बच्चा के टेन पावर माइनस फोर क्यों आया, क्योंकि ना रेडियस सेंटीमीटर में थी, सेंटीमीटर के मीटर बनाते हैं तो बाई हंड्रेड लगाना पड़ता है, तो ये स्क्वायर है तो हंड्रेड दो बार आएगा, यानी कि टेन पावर माइनस फोर लगाना पड़ेगा। तो एक यहाँ पे टेक्निक थी छोटी सी, वो ये कि यहाँ टू से मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड भी करना था, ताकि two pi by time period को एंगुलर वेलोसिटी यानी ओमेगा लिखा जा सके। पुराना फॉर्मूला है, ओमेगा के छः फॉर्मूले थे, one of them was two pi by time period equal to omega. चलो टू पाई बाय टी को ओमेगा कर दो और हंड्रेड में से फोर्टी नाइन माइनस करेंगे फिफ्टी वन आ जाएगा, बाकी अब वैल्यूज पुट करनी है। तो मैग्नेटिक फील्ड आपको टू टेस्ला दिया था, टू बाई टू, ओमेगा का वैल्यू आपको टेन रेडियन पर सेकंड दिया है। बस इसको सॉल्व करिए मेरा, टू टू कैंसिल, इसको टेन को इधर एडजस्ट कर दीजिए माइनस थ्री, और आ जाएगा induced E M F equal to point five one volt. ज़्यादा मुश्किल नहीं था। हाँ, बस ये ध्यान रखना है कि सिर्फ इतने पार्ट ने, क्योंकि ये तो नॉन कंडक्टिंग है, इसी के क्रॉस निकालना है कितना ई एम एफ इंड्यूस हुआ। तो जब ये सर्कल में घूमेगा तो ये कितना एरिया पर सेकंड कवर करेगा, area described per second into magnetic field का स्ट्रेंथ कर दीजिए। तीन फॉर्मूले थे जब फैराडेज का, फैराडेज लॉ का डेरिवेशन हुआ। एक फॉर्मूला था बी एल वी, अगर ऑब्जेक्ट जो है ना, रॉड जो है स्ट्रेट लाइन में चले, अगर सर्कल में घूमे फिर फॉर्मूला था B into D A by D T, जिसको हमने शॉर्ट में फिर थोड़ा सा टू से मल्टीप्लाई डिवाइड वगैरह करके B omega L square by two B लिखा था। वो भी आएगा क्वेश्चन एक, उस पर बेस्ड भी है। चलिए, होप के क्लियर हो गया होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, छोटे-छोटे क्वेश्चन थे फोर एंड फाइव। फोर्थ क्वेश्चन था कि पावर फैक्टर एलसीआर सर्किट का रेजोनेंस पे क्या होता है। तो रेजोनेंस पे करंट और वोल्टेज, इसीलिए मैंने बोला पहले कि आपको प्रीवियस नॉलेज सारा सही होना चाहिए। सीरीज एलसीआर सर्किट जो है उसमें जब रेजोनेंस आता है, रेजोनेंस पे करंट और वोल्टेज में ना फेज डिफरेंस ज़ीरो हो जाता है। और एवरेज पावर का फॉर्मूला था R M S value of voltage into current का R M S value into cos of phase difference between current and voltage. तो रेजोनेंस पे आप जानते हैं करंट और वोल्टेज में फेज डिफरेंस ज़ीरो होता है, तो कॉस ज़ीरो की वैल्यू आ जाएगी वन। तो बस यही पूछा था, इसी को बोलते हैं पावर फैक्टर कि कॉस फाई का वैल्यू क्या आएगा, तो इक्वल टू वन। हाँ, कई बार ज़ीरो भी होता है आंसर, मैंने बोला था, लेकिन गारंटी वारंटी नहीं है कि ज़ीरो ही आंसर होगा हमेशा। हाँ, नाइन्टी परसेंट चांसेस होते हैं कि ज़ीरो आंसर आ जाए, जहाँ पे ज़ीरो लिखा हो, इसमें नहीं आएगा। फिफ्थ क्वेश्चन जो है ये भी पावर कंज्यूम्ड पे ही था, formula same, P average equal to E R M S I R M S into cos phi. इसमें क्या है कि जो सर्किट का इम्पीडेंस है, जेड का वैल्यू, वो तो है ट्वेंटी टू, यानी एल सी आर तीनों मिला के जो total opposition to the current बना वो ट्वेंटी टू ओम था, और जो रेजिस्टेंस का वैल्यू है सर्किट में वो इलेवन ओम है। तो फाई की जो वैल्यू है, कॉस फाई निकालना हो एल सी आर सर्किट में, तो उसके लिए एक शॉर्टकट था, कॉस फाई का वैल्यू होता है रेजिस्टेंस का value divide by total impedance circuit का क्या है। तो रेजिस्टेंस आपको दिया है इलेवन, इम्पीडेंस भी दिया है ट्वेंटी टू, और आपको यहाँ पे वैल्यूज़ डालनी है, तो कॉस फाई की वैल्यू तो आ गई आपके पास आर बाय जेड। अब रह गए E R M S, E R M S आपको दिया है हंड्रेड टेन वोल्ट, करंट नहीं दिया, तो करंट निकालने का तरीका बड़ा सिंपल है बेटा, अगर वोल्टेज पता है, सर्किट का टोटल अपोजिशन पता है, तो वोल्टेज को इम्पीडेंस से डिवाइड कर दीजिए, करंट भी आ जाएगा। या सीधा शॉर्टकट भी मार सकते हैं, जो ई आर एम एस है उसका स्क्वायर कर देना, डिवाइड बाय जेड कर लो, वो भी ठीक है। चलो, तो ई आर एम एस आपको गिवन है हंड्रेड टेन वोल्ट, करंट कितना चल रहा है सर्किट में, वो वोल्टेज बाय रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस की जगह यहाँ पे इम्पीडेंस आएगा, इतना अपोजिशन है पूरे सर्किट का, इनटू कॉस फाई का वैल्यू आपको लिखना था आर बाय जेड। बस बाकी सॉल्व करिए, इलेवन इलेवन तीन है, दो कैंसिल हो जाएंगे ट्वेंटी टू के साथ, है ना, तो नीचे बचेगा फोर और ऊपर एक जीरो इधर ले लीजिए, इलेवन हंड्रेड बाय फोर, जो कि टू सेवेंटी फाइव what आएगा। बाकी कैलकुलेशन है, लेकिन इसमें जो मेन फंडा है वो है कि पी एवरेज का फॉर्मूला आना चाहिए और कॉज ऑफ फेज डिफरेंस निकालना हो, जिसको पावर फैक्टर कहते हैं सीरीज एलसीआर में, वो आर बाय जेड के इक्वल होता है। चलिए, होप इसमें अब कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स था, एक ऑल्टरनेटिंग करंट है जिसका पीक वैल्यू है थ्री हंड्रेड रूट टू और साइन ऑफ ओमेगा टी होता है यहाँ पे, तो ओमेगा आपको दिया हुआ है 50। उसको कनेक्ट किया एक सर्किट में जिसमें 1 माइक्रोफैरेड का कैपेसिटर लगा हुआ है। तो क्वेश्चन है कि एमीटर की जो रीडिंग है वो क्या होगी। बहुत सिंपल क्वेश्चन था। तो अगर एक कैपेसिटर ही लगा हुआ है तो जो अपोजिंग इफेक्ट है वो सिर्फ कैपेसिटर का होगा, तो कैपेसिटर का रिएक्टेंस लिख देंगे बस, R M S voltage upon reactance of capacitor equal to R M S current. जो एसी के एमीटर वोल्ट मीटर हैं बेटा याद रहे, वो करंट और वोल्टेज की आर एम एस वैल्यू दिखाते हैं। आपके रेफ्रिजरेटर के ऊपर एक स्टेबलाइज़र पड़ा है, काफ़ी बच्चों के घर में है। वैसे आजकल फ्रिज जो है वो ऐसे वाले आने शुरू हो गए हैं जिसमें स्टेबलाइज़र का ज़रूरत नहीं पड़ता। तो स्टेबलाइज़र पे आप देखेंगे उसमें एक ना वोल्ट मीटर लगा हुआ है, और वोल्ट मीटर अगर आप उसमें एक ऑप्शन होता है कि इसको आपने ऑन करना है कि नहीं करना है, एक स्विच सा लगा होता है, आप उसको ऑन करके देखेंगे तो उसकी जो सुई है ना बेटा, पॉइंटर जो है वो 220 वोल्ट शो करता है रफली, बाकी हर घर में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। तो 220 वोल्ट जो एसी के मीटर हैं, एमीटर वोल्ट मीटर, वो बेटा आरएमएस वैल्यू दिखाते हैं। तो अगर पूछा जाए कि एमीटर की रीडिंग क्या होगी तो एमीटर दिखाएगा आरएमएस करंट। तो ऑब्वियस है आरएमएस करंट निकालने के लिए आपको आरएमएस वोल्टेज को जो भी सर्किट का अपोजिशन है, यहाँ पे ओनली कैपेसिटर था, उसके रिएक्टेंस से डिवाइड करेंगे तो वो वन बाई ओमेगा सी होती है। ओमेगा सी डिनोमिनेटर में था तो ऊपर जाके ये मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो आपको ये तीनों को सिर्फ मल्टीप्लाई करना है और निकल आएगा कि कितना करंट जाएगा। ओके, तो 50 जो है वो हो गया ओमेगा का वैल्यू। चेक करो बेटा, इधर 50 है लिखा हुआ, ओमेगा टी, ओमेगा टी लिखा है यहाँ पे 50 टी, तो ओमेगा की जगह 50 आ जाएगा। और कैपेसिटेंस का वैल्यू सी, सी का वैल्यू ना 1 माइक्रोफैरेड है, 1 को छोड़ो परे, माइक्रो को चेंज करेंगे फैरेड में तो टेन पर माइनस सिक्स आएगा। और यहाँ पे आर एम एस वोल्टेज लिखना था तो peak value of voltage 300 into root two है, इसको रूट टू से और डिवाइड कर देंगे तो root two root two cancel, remaining is calculation. तो ये हो गया 15,000, टेन पर माइनस सिक्स, तीन जीरो उड़ जाएंगे इसके साथ, माइनस थ्री रह जाएगा। माइनस थ्री को बेटा मिली लिख सकते हैं, तो 15 milli ampere is the correct answer. Seventh question देखिए, क्वेश्चन था at a certain frequency omega naught the reactance of capacitor equals that of inductor. एक इंडक्टर और कैपेसिटर का रिएक्टेंस ओमेगा नॉट फ्रीक्वेंसी पे सेम था।
अगर फ्रीक्वेंसी को टू ओमेगा नॉट कर दें तो रिएक्टेंस ऑफ इंडक्टर का रेशो रिएक्टेंस ऑफ कैपेसिटर के साथ क्या बन जाएगा। तो ओमेगा मान लो वो फ्रीक्वेंसी थी जिसपे दोनों का रिएक्टेंस सेम आ रहा था। इंडक्टर का रिएक्टेंस होता है ओमेगा एल, कैपेसिटर का होता है वन बाई ओमेगा सी। पहले शुरू में दोनों इक्वल थे ये, फिर क्या हुआ, हमने फ्रीक्वेंसी को डबल कर दिया तो कैपेसिटर का नया रिएक्टेंस टू टाइम्स ओमेगा, तो नीचे टू आ गया, that means नई रिएक्टेंस जो है वो पुराने वाली का हाफ हो जाएगी। देखा है आपने वैसे भी जो ग्राफ बनाया था हमने, कैपेसिटर का रिएक्टेंस फ्रीक्वेंसी बढ़ने से कम होता है। इंडक्टर में ओमेगा जो है न्यूमरेटर में है, उसको अगर हम टू ओमेगा करेंगे तो रिएक्टेंस टू टाइम्स हो जाएगा, तो इसका रिएक्टेंस हाफ हो गया, इंडक्टर का रिएक्टेंस डबल हो गया। बट हमें पूछा दोनों का रेशियो क्या आएगा। चलो एक काम करते हैं, एक्स सी का वैल्यू शुरू में एक्स एल के इक्वल था ना, जब फ्रीक्वेंसी ओमेगा थी, यहाँ ओमेगा नॉट लिखी हुई है, हमने ओमेगा लिखा, इतना ही फर्क है। शुरू में एक्स सी और एक्स एल सेम थे, तो एक्स सी को मैंने एक्स एल लिख दिया, बट एक्स हमें नई वैल्यू निकालनी है ना कि नई रिएक्टेंस कैपेसिटर की और इंडक्टर की, इनका रेशियो क्या है। तो जो एक्स एल है, यहाँ से देखिए ध्यान से, एक्स एल वो नई रिएक्टेंस बाय टू है, चेक करो एक्स एल का वैल्यू नया रिएक्टेंस बाय टू, तो मैंने एक्स एल को X L dash by two लिख दिया। एक टू पहले ही था यहाँ पे, टू इंटू टू हो गया फोर। तो कैपेसिटर का नया रिएक्टेंस इक्वल टू इंडक्टर का नया रिएक्टेंस बाय फोर। आपको निकालना है नया एक्सएल रेशो एक्सी, बेटा एक्सी को लेके जाओ नीचे, फोर को ले आओ ऊपर, और यही आंसर भी है। तो four ratio one is the correct answer. बहुत सिंपल सी बात है, एक चीज़ जो है वो डबल हो गई और एक चीज़ आधी हो गई, तो उनका रेशो जो है अगर आप ओरली वैसे भी सोच लो, जो चीज़ डबल हो गई वो इस वाले का फोर टाइम्स हो गई, इसको इंटू फोर करेंगे तो टू आएगा ना साथ में यहाँ पे। चलिए होप के क्लियर हो गया होगा। डायरेक्टली भी कर सकते हैं यानी बिना लिखे, लेकिन लिख के थोड़ी सी गलती के चांसेस कम हो जाते हैं। कई बार यहाँ पे वन इस टू फोर भी लिखा होता है तो थोड़ी कन्फ्यूज़न हो सकती है, तो लिखना बेटर है। लेकिन हाँ, जितना कम लिखोगे उतना ज़्यादा अच्छा है, उतना जल्दी क्वेश्चन निकलेगा। Question number eight, question number eight में आपको ना डायमेंशंस के लिए सॉल्व करना है इनको, omega L by R one by root of L C, L C into R and L C के डायमेंशंस क्या आएंगे। तो एक फॉर्मूला हमने रिसेंटली किया था कि रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी, जिसपे इंडक्टर का रिएक्टेंस कैपेसिटर के रिएक्टेंस से कैंसिल हो जाता है और जो सर्किट है वो प्योरली रेजिस्टिव बिहेवियर वाला हो जाता है। तो one by two pi root of L C resonance frequency थी, तो टू पाई को अगर मैं इधर लिख दूँ तो two pi into frequency omega होता है। तो one by root of L C के डायमेंशंस ओमेगा वाले होते हैं, तो बिल्कुल सही है, यानी ऑप्शन नंबर टू सही है। और बाकी मैं थोड़ा होमवर्क आपके लिए छोड़ता हूँ कि आप इंडक्टेंस के डायमेंशन निकाल के देखिए, रेजिस्टेंस के देखिए और कैपेसिटर के देखिए। हाँ, उनके फॉर्मूले क्या हैं वो मैं लिख के दे रहा हूँ आपको। जो रेजिस्टेंस का डायमेंशन निकालना है ना, उसमें फॉर्मूला यूज़ करना है आपने power equal to I square into R, इससे जल्दी निकल आएगा। पावर के डायमेंशन आपको आते हैं ना, M L two T minus three, उसको करंट के स्क्वायर से डिवाइड कर दो। M L two T minus two को minus three, sorry T minus three को करंट का स्क्वायर यानी कि एम्पियर माइनस टू से मल्टीप्लाई कर दो या करंट के स्क्वायर से डिवाइड कर दो, ये रेजिस्टेंस के डायमेंशन आ गए। एक और हिंट देता हूँ, अगर आप इंडक्टर में बात करें एनर्जी स्टोर्ड, डेरिवेशन मैंने करा दी, वो हाफ एल आई स्क्वायर होता है ना। अगेन एनर्जी को करंट के स्क्वायर से डिवाइड करेंगे, यही फॉर्मूला रहेगा, सिर्फ पावर माइनस थ्री की जगह पे टी का पावर माइनस टू हो जाएगा। ये इंडक्टर के डायमेंशन आ गए। कैपेसिटर के कैसे निकालने हैं, कैपेसिटर की एनर्जी स्टोर्ड पे आ जाइए। कैपेसिटर की एनर्जी स्टोर्ड थी बेटा Q square by two C, यहाँ से सॉल्व करेंगे, यहाँ से डायमेंशन आ जाएंगे सी के, अपने आप निकाल के देखना। तो C is equal to charge square by energy, ऐसे करना है बेटा। एनर्जी नीचे लिखनी है, M L two T minus two नीचे लिखना है। चार्ज को हम करंट इनटू टाइम लिख सकते हैं, लेकिन चार्ज का स्क्वायर है तो ए स्क्वायर टी स्क्वायर। तो बाकी जरा ऑप्शन अपने आप देखिए, पता लग जाएगा आपको कि गलत है ये। तो मेन जो इसमें फॉर्मूला था वो omega equal to one by root of L C, उससे निकल आएगा। लेकिन क्वेश्चन किसी और फॉर्मेट में हो सकता है, तो आपको इंडक्टेंस, रेजिस्टेंस, कैपेसिटेंस इनके डायमेंशन भी निकालने आने चाहिए। ओके, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, एक सीरीज एलसीआर सर्किट है, उसमें voltage across resistance, across capacitor and across inductor वो सेम है, टेन वोल्ट ईच। रेजिस्टेंस का वोल्टेज वो करंट के साथ सेम फेज में होता है, टेन वोल्ट है वो भी। इंडक्टर का वोल्टेज करंट से नाइन्टी डिग्री आगे होता है, ये हमने सीरीज एलसीआर सर्किट में फेज डायग्राम ड्रॉ किया था, किया था। और कैपेसिटर का वोल्टेज जो है वो करंट से नाइन्टी डिग्री पीछे होता है, यानी कि रेजिस्टेंस की वोल्टेज से भी नाइन्टी डिग्री पीछे होगा।
अब होता क्या था कि जब आपने टोटल वोल्टेज निकालना था, टोटल वोल्टेज, तो ये दोनों वोल्टेज आपस में माइनस होते थे, V L minus V C. फिर दो वेक्टर अगर राइट एंगल पे हों तो पाइथागोरस थ्योरम लगाते हैं, तो वी आर स्क्वायर और यहाँ पे था V L minus V C whole square. तो पहले क्या हो रहा था कि ये वाला टेन और ये वाला टेन आपस में कैंसिल होके ना, इसका टेन का स्क्वायर किया हंड्रेड, तो ये तो जीरो हो गया, हंड्रेड का रूट निकाला तो टेन वोल्ट थे पहले। अब क्वेश्चन है कि अगर कैपेसिटर को हम शॉर्ट सर्किट कर दें, शॉर्ट सर्किट कर दें मतलब कैपेसिटर को हटा दें बेटा बीच में से, अगर कैपेसिटर हट गया तो जो ये वाला वोल्टेज है कैपेसिटर वाला, ये एग्जिस्ट नहीं करेगा बेटा, ये अब नहीं है, ये अब नहीं है तो आपको ये दो वोल्टेज ऐड करने हैं। तो basically it is a square, resultant निकालना है तो डायगोनल का साइज निकालना है। तो आप जानते हैं स्क्वायर में डायगोनल का साइज होता है side into root of two, तो बेटा यहाँ पे side of the square is ten, तो टेन रूट टू। अगर इस तरह से निकालना है तो भी निकल आएगा। देखो जी इस तरह करेंगे तो वी सी को हटा दो, वी सी हट गया तो वी एल का स्क्वायर, तो ये भी टेन था, टेन स्क्वायर, और परपेंडिकुलर जो था वाई एक्सिस के लॉन्ग वो भी टेन था, उसका भी स्क्वायर करो। ऐसे कर लोगे तो भी टेन रूट टू वोल्ट आएंगे। जो एल सी एस सर्किट के क्वेश्चंस हैं उनमें बेटा मेनली आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए, बाकी इसमें ज़्यादा कोई जैसे काइनेमेटिक्स होता है, लॉज ऑफ मोशन है, कभी फ्रिक्शन भी आ गया, कभी इंक्लाइन प्लेन आ गया, इसमें ज़्यादा आपको घुमाएंगे नहीं, क्वेश्चन बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड होगा, सिंपल होगा। वो जो चार पांच फॉर्मूले हैं और कॉन्सेप्ट है बस वो लर्न करो, ऑल्टरनेटिंग करंट तो आराम से सॉल्व होता है, कोई पंगा है नहीं इसमें। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन, क्वेश्चन है दो सर्कुलर कॉइल्स हैं, उनको तीन तरीके से अरेंज किया गया है, ए बी सी। किस केस में जो म्यूचुअल इंडक्टेंस है वो हाईएस्ट होगा, मैक्सिमम मिलेगा। तो अगर एक रिंग की बात करूं मैं, अगर उसमें लेंगे तो उसकी मैग्नेटिक फील्ड लेटर से ऊपर की ओर है। तो तीन तरह से कॉयल जो छोटे वाली है ना उसको तीन तरह से प्लेस किया गया है। देखो म्यूचुअल इंडक्टेंस यानी कि म्यूचुअल इफेक्ट एक दूसरे का मैक्सिमम तब होगा अगर इनका फ्लक्स लिंकेज मैक्सिमम होगा। तो अगर तो कॉयल को रखते हैं parallel to the lower coil, जैसे कि यहाँ पे हमने ब्लू वाला कॉयल ड्रॉ किया है, तो इस केस में मैक्सिमम फील्ड लाइंस जो है ना प्राइमरी कॉयल की वो सेकेंडरी में से जाएंगी। लेकिन जो दूसरा डायग्राम है, दूसरे डायग्राम में कॉयल को रोटेट कर दिया, जैसे येलो वाला केस है, तो फील्ड लाइन जो है इसमें से क्रॉस करेंगी वो तो ऑलमोस्ट जीरो हो जाएंगी। इसका जो प्लेन है ना कॉयल का और फील्ड लाइन का डायरेक्शन वो आपसे पैरेलल हो गए हैं, पैरेलल हो गए हैं तो कोई फील्ड लाइन क्रॉस नहीं करेगी।
तीसरा सिचुएशन था कि यही वाला जो कॉयल है उसको राइट पे ड्रॉ कर दिया यहाँ पे, तो ऑब्वियस है बेटा फील्ड लाइंस तो ऐसे निकल जाएंगी, तो इसके अंदर से फ्लक्स जो है वो क्रॉस नहीं करेगा। फील्ड लाइंस अगर किसी सरफेस के प्लेन के पैरेलल हैं तो मैग्नेटिक फ्लक्स बिकम ज़ीरो। तो येलो वाली कॉयल और इस रेड वाली का म्यूचुअल इंडक्टेंस ज़ीरो है, रेड वाली कॉयल और ये रेड कॉयल इनका भी ज़ीरो है। मैक्सिमम आपको म्यूचुअल इंडक्टेंस इस वाले केस में मिलेगी, तो वो है केस ए। तो आंसर लिखना था आपको मैक्सिमम इन सिचुएशन, यहाँ पे वन टू थ्री गलत लिखा हुआ है, ए बी सी आना चाहिए था। तो फर्स्ट केस में मैक्सिमम म्यूचुअल इंडक्टेंस मिलेगा। तभी तो बेटा दो कॉइल जब आपने ना, जैसे ट्रांसफार्मर था, वो एक ही कोर पे वाइंड की जाती हैं ताकि उनके जो टर्न्स के प्लेन है ना वो आपसे पैरेलल हो, ताकि मैक्सिमम म्यूचुअल इंडक्टेंस का इफेक्ट आए। चलिए अब question number eight. Question number eight है, एक रॉड है जिसका लेंथ है एल, उसको यूनिफॉर्म एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से उसके परपेंडिकुलर बाइसेक्टर के अबाउट रोटेट कर रहे हैं और एक uniform magnetic field B is existing जो कि parallel to the axis of rotation है। तो potential difference between the centre of the rod and one end is कितना डेवलप होगा। तो हमने एक साइकिल व्हील वाला केस किया था। साइकिल के जो स्पोक्स थे, तारें थी, उनकी लेंथ को हमने एल लिखा था। तो जब ये व्हील घूमता है सच that कि इसकी जो तार का मोशन है, स्पोक्स का मोशन है, फील्ड लाइंस को कट करता हुआ जाए, तो इंड्यूस्ड ईएमएफ का फॉर्मूला लिखा था हमने B omega L square by two. L था एक स्पोक का लेंथ, ये वाला। अब जो हमारा रॉड है उसका लेंथ तो है एल, पूरी पूरी रॉड का लेंथ एल है बेटा, इतने पार्ट का नहीं है, पूरी रॉड का लेंथ is L. इसको हम घुमा रहे हैं एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से मैग्नेटिक फील्ड में। घुमाओ चाहे क्लॉकवाइज चाहे एंटी क्लॉकवाइज, डायरेक्शन से फ़र्क नहीं पड़ता, उससे सिर्फ ये फ़र्क पड़ेगा कि सेंटर पे नेगेटिव बनेगा या पॉजिटिव बनेगा, बस ये फ़र्क पड़ेगा। तो ये कितने रेडियस में घूम रहा है जरा ध्यान से देखिए। पूरी रॉड का लेंथ एल है, तो इसका जो रोटेशन का रेडियस है, रेडियस या, यहाँ पे हमने एल लिखा था ना, यहाँ पे ये पूरी रॉड का लेंथ एल है, तो इतने पार्ट का लेंथ हुआ एल बाय टू। तो एल की जगह आप एल बाय टू डाल दीजिए, बस आंसर आ जाएगा। एल की जगह एल बाय टू डालना है, हमें डायामीटर का हाफ करना, इतना पार्ट चाहिए था। तो यहाँ पे मैंने गलती से आर लिख दिया, कोई बात नहीं, इसको आप ना एल कर दो बेटा, रेडियस की जगह आप एल डाल दो, एल बाय टू।
तो यहाँ पे बेटा एल स्क्वायर आ जाएगा बस, B L square upon eight, B omega L square upon eight. तो सेकंड ऑप्शन जो है वो करेक्ट ऑप्शन है। तो आपको रेडियस देखना था कि रेडियस जो है इस सर्कल का कितना बन रहा है, वो एल बाय टू आना है। चलिए कोई डाउट नहीं होना चाहिए, क्लियर हो गया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। इसका मैंने आपको एक वीडियो दिखाया था, नेट पे और भी बहुत सारे वीडियोस पड़े हैं, देख सकते हैं। मेरे पास भी सामान आ गया है, किस दिन मैं आपको करके भी दिखा दूंगा। अगर एक कॉपर ट्यूब में, वर्टिकल कॉपर ट्यूब में अगर एक हम मैग्नेट को रिलीज़ करें, देखा था आपने, वो मैग्नेट नीचे आने में ज़्यादा टाइम ले लेता है, वही सरप्राइज था इसके पीछे ना, नहीं तो क्यों करके दिखाना है। मैग्नेट को इसके अंदर डाला तो मैग्नेट नीचे पहुंचने में ज़्यादा टाइम ले लेता है, यानी ये एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी के साथ नीचे नहीं आता, बंदा ऊपर से छोड़ता है, फिर वो हाथ अपना नीचे लेके जाता है, तो थोड़ी देर में मैग्नेट यहाँ से निकलता है। रीज़न कि मैग्नेट जो है वो ट्यूब के अंदर बनाएगा एडी करंट्स, यहाँ पे एडी करंट्स बनेंगे। एडी करंट्स अपने कॉज को अपोज करते हैं। कॉज यहाँ पे है motion of the magnet downward direction, तो मैग्नेट का मोशन अपोज्ड हो जाएगा, उसको एक रिटार्डेशन अपोजिशन मिलेगा जो कि उसको एक्सेलरेशन जी से नहीं चलने देगा, तो ये स्लोली नीचे आता है। तो क्वेश्चन है will stop in the tube, गलत हो गया, रुकता तो नहीं, आता तो है नीचे। Will move with an acceleration equal to g, ये भी गलत है, फ्री फॉल भी नहीं है, ऑसिलेट नहीं करता है। हाँ, वो नीचे को आना शुरू हो जाता है एक कांस्टेंट स्पीड के साथ। उसी तरह जैसे बेटा एक बंदा है ना, पैराशूट के साथ जब नीचे आता है तो पैराशूट जो है उस पर एक अपवर्ड फोर्स अप्लाई करता है, पैराशूट अपवर्ड फोर्स अप्लाई करता है और ग्रेविटी का फोर्स होता है डाउनवर्ड्स। एक स्पीड ऐसी होती है जिस पे ये दोनों फोर्स बैलेंस हो जाते हैं और ये कांस्टेंट स्पीड से नीचे को आता है। तो ये मैग्नेट भी पहले तो स्पीड अप होगा नो डाउट, लेकिन जब स्पीड इतनी बन जाएगी कि एडी करंट जो है वो इतना फोर्स लगा देंगे जितना ग्रेविटी का या इसका वेट था, जब ये दोनों बेटा बैलेंस हो जाएंगे तो फिर मैग्नेट नीचे को आता है कांस्टेंट स्पीड के साथ। तो मैग्नेट जब अंदर आ जाएगा ट्यूब के, तो ट्यूब में ना एडी करंट्स बनते हैं, वो एडी करंट्स ही मैग्नेट को स्लो डाउन करते हैं और अल्टीमेटली इतना फोर्स बना देंगे कि जितना उसका अपना वेट है। उसके बाद लगेगा Newton's first law of motion. Net force जब होता है ज़ीरो, तो आप जानते हैं कोई ऑब्जेक्ट खड़ा है तो खड़ा रहेगा, जो मोशन में है वो कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ चलता भी रहेगा। चलिए, that was question number twelve. Thirteen question, एक वायर है फिक्स्ड लेंथ का, वायर है फिक्स्ड लेंथ का, उसको हमने पहले एक सोलेनॉइड की फॉर्म में वाइंड किया जिसकी लेंथ बनी एल और रेडियस था आर।
फिर उसी को हमने एक और पाइप लिया, एक नया सोलेनॉइड तैयार कर दिया जिसकी लेंथ है एल बाई टू और उसका रेडियस हमने आर बाई टू कर दिया। देखो लेंथ का मतलब सिर्फ ये है कि हमने वो टर्न जो है ना वो कितनी दूर तक लेके जाने, इतना ही फर्क है बेटा। आप ये भी कर सकते हैं कि सारी लेंथ को यहीं फाइंड कर दो, बाकी की लेंथ ना यूज़ करो, राइट। तो जो टर्न्स इतनी जगह में फैले हुए थे दूर तक, वो आपने कम जगह में पैक कर ली है, तो लेंथ तो आप ऐसे भी रिड्यूस कर सकते हो। हाँ, क्योंकि रेडियस भी हाफ हो गया, रेडियस हाफ होने से जो सरकमफ्रेंस है ट्यूब का वो भी हाफ हो गया, तो उसके कारण जो नंबर ऑफ टर्न्स है ना वो अब डबल हो जाएंगे। पहले एक चक्कर देने में ना आपको to pi are length use करनी पड़ती थी, अब रेडियस आपने आधा कर दिया, तो अब एक चक्कर में आप लेंथ यूज़ करते हो pi into R by two by two cancel कर दो, पाई इंटू are. पहले टू पाई are था, अब पाई आर रह गया, तो एक चक्कर में कम लेंथ लगी, तो ऑब्वियस है आधी लेंथ यूज़ हुई तो आप उतने लेंथ में बेटा दो चक्कर दे पाएंगे। तो सेम लेंथ आपने यूज़ करनी है। अगर पहले नंबर ऑफ टर्न्स थे एन, तो अब नंबर ऑफ टर्न्स हो जाएंगे टू एन। सेकेंडली, पहले ये टर्न ना यहाँ तक फैले हुए थे इतने डिस्टेंस में, अब आपने वो डिस्टेंस भी हाफ कर दिया, इसके ऊपर ही चढ़ा दिए बेटा बाकी के टर्न्स भी यहीं कर दिए सारे। थोड़ा मोटा हो जाएगा कोई बात नहीं है, लेकिन सभी टर्न्स को आपने यहीं फाइंड कर दिया, लेंथ को आपने कर दिया है एल बाय टू। अब जो फॉर्मूला था सेल्फ इंडक्टेंस का, that was L equal to total turns की फॉर्म में लिख रहा हूँ। दो फॉर्मूले थे, एक में स्मॉल एन भी आया था कि मैं कैपिटल एन टोटल टर्न्स वाला फॉर्मूला लिख रहा हूँ, mu naught N square area by L. A area, area of one turn. तो एरिया भी जरा ध्यान से देखिए बेटा, अगर रेडियस को हमने कर दिया है हाफ तो एरिया बन जाएगा वन बाय फोर। नया area A dash equal to A by four. तो अब आपको बेटा तीन चीज़ें चेंज करनी है, number of turns, number of turns यानी म्यू नॉट इंटू एन बेटा हो जाएगा टू एन, टू एन का स्क्वायर करेंगे तो फोर एन। एरिया, एरिया को करेंगे बेटा ए बाय फोर, बताया मैंने रेडियस हाफ हो गया तो एरिया वन बाय फोर हो जाएगा, और लेंथ जो है वो भी आधी कर दी बेटा हमने। तो पैरामीटर चेक कर लीजिए हमने क्या क्या अफेक्ट कर दी है। फोर से फोर हो गया कैंसिल, ये टू जाएगा ऊपर, तो नया जो इंडक्टेंस है उसमें टू टाइम्स बाकी सारा फॉर्मूला तो चेक करो सेम ही आएगा, तो इंडक्टेंस का वैल्यू टू टाइम्स आ जाएगा। फर्स्ट ऑप्शन जो है वो इसका सही आंसर है। चलिए तो अब चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे।
तो अब क्वेश्चन अगला है, in a, in the figure shown a magnet is pushed towards the fixed ring along the axis of the ring and it passes through the ring. तो क्वेश्चन है कि इस रिंग के बी साइड और ए साइड में कौन सा पोल डेवलप होगा। चलो एक काम करते हैं, क्योंकि डायग्राम ना थ्री डी है, इस मैग्नेट ने जाना है टूवर्ड्स the loop. Loop का जो ये वाला साइड है जो मैं शेड कर रहा हूँ बेटा, डॉटेड का मतलब पीछे और थिक का मतलब हमारी साइड, यानी यूँ सोचिए कि मैग्नेट ना थ्री डी नहीं ड्रॉ किया, मैग्नेट ऐसा है, ये, ये साइड आपको दिख रही है वो वाली है, और जो ए साइड है वो पीछे वाली साइड है जो आपको नहीं नजर आ रही। एक काम करते हैं, मैं ना एक कॉइन ड्रॉ करता हूँ, आपसे आपको और क्लियर होगा। तो कुछ इस तरह से है सिचुएशन बेटा। जो पिछला पार्ट है जो आपको कॉइन का पार्ट नहीं नजर आ रहा वो ए है, और जो दिख रहा है इसको नाम दिया है बी। तो अब एक मैग्नेट को हम इसके पास लेके आएँगे। पास लाने पे आप जानते हैं मैग्नेट का मोशन, एडी करंट्स, इसमें एडी करंट बनेंगे, ऊपर लूप में तो सिंगल करंट बनेगा, इंड्यूस करंट। तो करंट अपने कॉज को अपोज करेगा, यानी कि मैग्नेट को आने से रोकेगा। तो यहाँ पे बनेगा नॉर्थ पोल बी साइड में, और ए साइड में बनेगा साउथ पोल। तो उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे ऑप्शंस में से सही ढूंढना कौन सा है। क्वेश्चन है जब मैग्नेट टूवर्ड्स the ring आएगा तो पहले ऑप्शन लिखा है बी साउथ पोल बन जाता है, साउथ नहीं बना नॉर्थ बना, गलत हो गया। दूसरा ऑप्शन है जब magnet moves away from the ring, face B becomes north pole. जब बेटा मैग्नेट रिंग से बाहर निकल आएगा इधर, ये तो कॉइन है ना, कॉइन में से तो नहीं निकलेगा, रिंग में से तो निकल सकता है ना। तो बेटा जो साउथ पोल है ना वो मैग्नेट से, अ, सॉरी रिंग से अवे जा रहा है, अवे जा रहा है तो यहाँ पे बनाना पड़ेगा नॉर्थ पोल, इसको खींचना है वापस पीछे को, तो यहाँ पे साउथ पोल बनेगा। पर यहाँ पे क्या लिखा, बी बिकम्स नॉर्थ पोल, ये भी गलत हो गया। थर्ड ऑप्शन है when magnet goes away from the ring, जब मैग्नेट ए से दूर जा रहा है तो बी पे बनेगा, ए पे बनेगा नॉर्थ पोल, बिल्कुल सही है, और बी पे बनेगा साउथ पोल, बिल्कुल करेक्ट है बेटा। तो थर्ड ऑप्शन जो है वो सही ऑप्शन है। मैग्नेट जब आ रहा था पास में तब उसका आना अपोज करना है, तो यहाँ पे नॉर्थ पोल बनेगा। जब मैग्नेट निकल जाएगा इसके अंदर से, यानी मैग्नेट इधर पहुँच चुका होगा, क्रॉस करने के बाद जब मैग्नेट लूप से अवे जा रहा है तो इसको साउथ पोल को हमने जाने से रोकना है, तो यहाँ पे एक अट्रैक्टिव फोर्स चाहिए। अट्रैक्टिव फोर्स तब बनेगी अगर यहाँ पे बनेगा नॉर्थ और बी पे बनेगा साउथ। तो third option is the correct option. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर फिफ्टीन। फिफ्टीन क्वेश्चन है, एक वर्टिकल रॉड है जिसका लेंथ है एल, उसको एक कांस्टेंट वेलोसिटी v से टूवर्ड्स ईस्ट मूव कर रहे हैं। तो ऐसा करते हैं, पहले मैं डायरेक्शंस मार्क कर देता हूँ। ये हो गया आपका बेटा नॉर्थ साउथ डायरेक्शन, ये हो गया ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन, और आपकी जो रॉड है उसने ईस्ट की तरफ जाना है वेलोसिटी v के साथ, रॉड ने ईस्ट की तरफ जाना है। तो आप जानते हैं वो जो फॉर्मूला था ना बी एल वी वाला, उसमें velocity, length of the rod और जो मैग्नेटिक फील्ड है वो तीनों आपस में राइट एंगल पे होने चाहिए। बट अर्थ का आपको ना टोटल मैग्नेटिक फील्ड दे रखा है और एंगल ऑफ डिप दिया है थीटा, तो टोटल मैग्नेटिक फील्ड है डाउनवर्ड्स ऐसे। इसका आपने वर्टिकल कंपोनेंट निकालना है, ये एंगल आपको दिया है थीटा, तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट निकालना हो वो होता है B into cos of angle of dip, vertical component निकालना है तो B into sine of angle of dip. तो आपको मल्टीप्लाई करना है बी की जगह B sine theta, length of the conductor into V. तो यहाँ पे आपके पास ना साइन थीटा वाला आंसर आना चाहिए। सेकंड ऑप्शन जो है वो सही ऑप्शन है। चलिए, ज़्यादा मुश्किल नहीं था। Vertical component of magnetic field use करना है तो इसके लिए थोड़ा सा angle of dip, horizontal component, vertical component का नॉलेज भी होना चाहिए। चलिए जी, सिक्सटीन क्वेश्चन पे आ जाइए बेटा। ए बी दो मेटेलिक रिंग्स हैं placed on the sides of infinitely long straight conducting wire as shown. अगर इस करंट को हम स्लोली कम करना शुरू कर दें तो डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट क्या होगा? तो ऐसा क्वेश्चन हमने कंसेप्चुअल में किया था वैसे, उसमें लेकिन एक ही रिंग था, इसमें दो रिंग हैं। तो अगर आप राइट हैंड के, राइट हैंड के मुट्ठी बंद करके जो थंब है उसको अपवर्ड्स पॉइंट करें तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन चेक करना आउटवर्ड्स आएगा और यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन इनटू the paper आएगा, इनटू को क्रॉस, आउटवर्ड्स को डॉट। और ये जो करंट है इस वायर में उसको डिक्रीज किया जा रहा है। करंट अगर डिक्रीज हुआ that means ये जो मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ है वो भी कम होगा।
फील्ड का स्ट्रेंथ डिक्रीज होगा, डिक्रीज होगा यानी कि number of magnetic field lines decrease होगी। लेकिन लेंज़ लॉ कहता है कि इंड्यूस करंट का डायरेक्शन होता है ताकि ये अपने कॉज को अपोज कर सके। तो अगर मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो कम हो रहा है तो उसको पूरा करने के लिए सेम डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड बनाना पड़ेगा। तो बी में, रिंग बी में इंड्यूस्ड करंट का magnetic field into the paper होना चाहिए। यानी आप अपने राइट हैंड का मुट्ठी बंद करके बेटा थंब को ना इनटू द पेपर करो, थंब को इनटू द पेपर, यानी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो हैं इंड्यूस करंट की वो अंदर की तरफ होनी चाहिए इनटू द पेपर। तो बी में जो डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस करंट है, बी में जो डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस करंट है, फील्ड बेटा अंदर की तरफ बनाना है, अंदर की तरफ बनाना है तो डायरेक्शन करंट की क्लॉकवाइज डायरेक्शन, और ए में फील्ड बाहर को बनाना है तो यहाँ पे बेटा करंट जो है वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होना चाहिए। बी में क्लॉकवाइज, ए में एंटी क्लॉकवाइज। सो बी में क्लॉकवाइज और ए में एंटी क्लॉकवाइज, तो सेकंड ऑप्शन जो है अपना वो सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ए बी एक रेजिस्टेंस लेस कंडक्टिंग रॉड है। ए बी एक रॉड है, कंडक्टिंग है, लेकिन इसका रेजिस्टेंस नहीं है। इसको घुमाया एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा के साथ in a circle of radius R. ये रेडियस are है बेटा, ये वाला। तो क्वेश्चन है कि इस रॉड में the resistors R1 and R2 do not rotate, then current through resistor R1 is, R1 resistor में से कितना करंट जाएगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। तो पहला काम है कि वोल्टेज निकाला जाए, कितने वोल्ट्स इंड्यूस होंगे। तो वोल्ट्स इंड्यूस के लिए मान लीजिए जो इंड्यूस्ड ईएमएफ का फॉर्मूला था B omega L square by two. तो जो रॉड है उसका रेडियस अगर है एल और ये घूम रही है रेडियस are में, रॉड का लेंथ एल रेडियस are में घूमेगी, तो इंड्यूस्ड ईएमएफ बनेगा B omega R square by two. L square लिखते थे ना, एल की जगह आर लिखेंगे, B omega R square by two. अब क्वेश्चन है कि रेजिस्टर आर वन में से कितना करंट जाएगा, इतना ही पूछा बेटा आपसे। तो इस क्वेश्चन को जरा ध्यान से करना, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है पहले तो। टोटल करंट पूछा जाए तो कुछ और आंसर आएगा, रेजिस्टेंस आर वन में से कितना करंट गया वो निकालना है। तो ये जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है ई, इसको अगर मैं यहाँ पे बेटा बात करूँ, जब रॉड जो है इधर को घूमेगी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो यहाँ पे जो चार्जेस हैं वही Fleming's left hand rule apply करेंगे। तो फोर फिंगर से फील्ड इनटू, सेंट्रल फिंगर से मोशन डाउनवर्ड्स, तो थंब से जो फोर्स ऑन पॉजिटिव चार्ज है वो राइट की तरफ को आएगा, तो बी जो है पॉजिटिव बन जाएगा और जो सेंटर है वो नेगेटिव बनेगा, ए भी पॉजिटिव बनेगा नो डाउट। तो ये जो बाहर का सर्कल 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 है इस पे आएगा बेटा पॉजिटिव वोल्टेज, और ये जो सेंटर वाला पार्ट है इस पे आएगा नेगेटिव वोल्टेज, और वोल्टेज रहेगा B omega R square by two. अब क्या है कि ये सर्कल का पूरा का पूरा कनेक्शन एक है, तो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ को एक करंट जाएगा आर वन में से, और एक ये भी पॉजिटिव है बेटा, पूरा सर्कल का सर्कमफ्रेंस पॉजिटिव है, एक करंट इधर को जाएगा बेटा, बट हमें करंट सिर्फ आर वन का पूछा है, current through resistor R one. तो आपने करंट निकालने के लिए कुछ नहीं करना बेटा, इसी इंड्यूस्ड ईएमएफ को सिर्फ रेजिस्टेंस से डिवाइड कर देंगे बेटा, डिवाइड बाय आर वन। अगर तो निकालना हो सिर्फ आर वन का करंट तो ई बाय आर वन, तो B omega R square by two और नीचे एक आर वन लगा दो, B omega R square by two और नीचे एक आर वन लगा दो, करंट आ गया बेटा। हाँ, अगर पूछा होता कि टोटल करंट कितना जाएगा सर्किट में से, बेटा पॉजिटिव से दो रेजिस्टेंस जुड़े हुए हैं, आर वन भी जुड़ा है, are to भी जुड़ा है ऐसे, और दोनों को नेगेटिव पे इकट्ठे जोड़ा गया है यहाँ पे, तो ये कॉम्बिनेशन हुआ पैरेलल। अगर टोटल करंट पूछा होता कि रॉड में से टोटल करंट कितना फ्लो करेगा, तो टोटल करंट निकालने के लिए आपको ई यानी कि इंड्यूस्ड ईएमएफ डिवाइड बाय ये दोनों रेजिस्टेंस को ना फिर पैरेलल कर लेना। अभी तो खैर जरूरत नहीं पड़ेगी, अभी सिर्फ आर वन का करंट पूछा है। तो दोनों रेजिस्टेंस, चाहे कोई और भी लगा लो आप यहाँ पे ऐसे, ये सारे के सारे रेजिस्टेंस जो हैं they are in parallel. Parallel में क्या होता है, वोल्टेज सेम होती है, सभी को इतना ही वोल्ट मिलना है, बस वोल्टेज को बेटा रेजिस्टेंस से डिवाइड कर देंगे, उस पर्टिकुलर रेजिस्टेंस का करंट आ जाएगा। तो फर्स्ट ऑप्शन इसका सही आंसर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 18, when an alternating EMF E naught sine sine omega t यानी साइन ऑफ 100 टी अप्लाई करते हैं अक्रॉस एन इंडक्टर, तो जो मैक्सिमम करंट है वो आई नॉट था। आई नॉट था तो I naught by root two कर लो बेटा, वो आर एम एस करंट भी आ जाएगा। और जब हम इसको रिप्लेस कर देते हैं इंडक्टर को एक कैपेसिटर से, तो आर एम एस करंट जो है वो 4 टाइम्स हो जाता है।
तो possible values of L and C क्या है? तो अगर बेटा R M S current four times हो गया तो ये वाला R M S current I naught by root two होना चाहिए था, उसको मैं आई लिख लूँगा अभी, I naught by root two को। तो पहले करंट चल रहा था, इसको आई नॉट की जगह पे आई लिखना ठीक रहेगा, रिप्लेस कर देता हूँ एक मिनट जरा। आई नॉट मत लिखिए, इसको आई लिखिए बेटा। पहले करंट I था, I R M S, और फिर करंट हो गया four times I R M S, इसको हटा के ओनली I कर दीजिए बेटा। चलिए, तो पहले जो करंट था that was, क्योंकि उसमें इंडक्टर लगा हुआ था तो इंडक्टर के कारण करंट आ रहा था E R M S upon inductor का रिएक्टेंस। अब इंडक्टर को रिप्लेस कर दिया कैपेसिटर से, तो नया करंट फोर टाइम्स हो गया, तो ये आएगा वन बाई ओमेगा सी, पहले भी किया हमने ना एक्स सी का वैल्यू। तो दोनों को डिवाइड कर दें अगर हम, तो डिवाइड कर दें यानी कि इक्वेशन टू ऊपर इक्वेशन वन नीचे। चलो तो बेटा ये ओमेगा सी तो ऊपर ही आना था, ओमेगा सी ऊपर आ गया, ई से ई कैंसिल हो गया, आई से आई भी कैंसिल हो गया, ई आर एम एस भी कैंसिल हो गया, राइट। तो लेफ्ट हैंड साइड पे बचा फोर, राइट पे बचा omega L into omega C. So this is a condition which must be satisfied by one of these choices. हाँ, अब ओमेगा को ओमेगा से मल्टीप्लाई किया, ओमेगा स्क्वायर आएगा। ओमेगा आपको दिया है क्वेश्चन में hundred, is it sine omega t, तो ओमेगा हंड्रेड है, हंड्रेड का स्क्वायर कर देंगे टेन थाउजेंड आ जाएगा। टेन थाउजेंड को आप एक काम करिए, यहाँ पे ना सी का वैल्यू जो है वो माइक्रोफैरेड में है, तो माइक्रोफैरेड अगर एक्स माइक्रोफैरेड है सी का वैल्यू, या हम इंडक्टर को एक्स लिख लेते हैं, ऐसा लिख रहेगा, एल को लिखा एक्स, कैपेसिटर को लिखा वाई माइक्रोफैरेड, तो वाई माइक्रोफैरेड के फैरेड बनाएंगे टेन पावर माइनस सिक्स आएगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ten power minus two, ten power minus two को लेफ्ट पे ले जाएंगे तो पावर प्लस टू। चलिए तो फोर हंड्रेड आ जाएगा बेटा। तो हमें एक ऐसा पेयर ढूंढना है, क्वेश्चन है what are the possible values of L and C. हमें एक पेयर ढूंढना है ऐसा ताकि एक्स और वाई का मल्टीप्लाई करके आंसर फोर हंड्रेड आए। तो समझ गए होंगे, answer is number two. Okay, nineteenth question, एक सोलेनॉइड है, उसमें टर्न्स थे थाउजेंड, जब फोर एम्पियर करंट पास किया तो जो मैग्नेटिक फ्लक्स लिंक था that came out to be four into ten power minus three weber. Question है कि सोलेनॉइड का सेल्फ इंडक्टेंस कितना है। तो एक सिंपल सा फॉर्मूला था जब हमने सेल्फ इंडक्टेंस पढ़ा, phi is equal to L into I. तो फाई लेकिन आपको ना यहाँ पे फ्लक्स दिया है ईच टर्न, एक टर्न का flux four into ten power minus three है, तो उसको इंटू नंबर ऑफ टर्न्स करेंगे तो आएगा total flux linked with the coil. Flux दिया है, एल निकालना है, करंट दिया है, बस ये ध्यान रखना फ्लक्स पर टर्न को इंटू नंबर ऑफ टर्न्स। चलिए मल्टीप्लाई किया, बाकी रिमेनिंग कैलकुलेशन है। फोर से डिवाइड कर दीजिए, करंट आपको फोर एम्पियर दिया, four four cancel, ten power minus three से टेन पावर प्लस थ्री भी कैंसिल, एंड आंसर जो है वो आ जाएगा इक्वल टू वन हेनरी। सारा कुछ कैंसिल हो गया ना, फोर से फोर गया बेटा, टेन पावर प्लस थ्री से टेन पावर माइनस थ्री गया, तो L equal to one henry answer आएगा। ट्वेंटियथ क्वेश्चन पे आ जाइए। एसी सर्किट है एक, इंस्टेंटेनियस ईएमएफ दिया है, करंट दिया है, ये कराया था क्वेश्चन पहले भी। एक साइकिल में कितना पावर कंज्यूम हुआ और वो जो वॉटलेस कंपोनेंट ऑफ करंट है वो कितना है। तो एवरेज पावर का फॉर्मूला पहले की तरह आज कई बार हो गया, E R M S into I R M S into cos phi. R M S value निकालने के लिए पीक वोल्टेज को आपने रूट टू से डिवाइड भी करना है, याद आ गया ना। आर एम एस वैल्यू निकालने के लिए पीक वोल्टेज को रूट टू से डिवाइड, पीक करंट को भी रूट टू से डिवाइड। चलिए तो hundred by root two, twenty by root two into cos of phase angle between current and voltage. Check करिए दोनों जगह साइन साइन लिखा हुआ है, तो यहाँ भी थर्टी टी था, इधर भी थर्टी टी था, लेकिन यहाँ पे माइनस पाई बाय फोर भी किया है। माइनस पाई बाय फोर मतलब करंट जो है वोल्टेज से फोर्टी फाइव डिग्री पीछे है, तो phase difference between current and voltage pi by four, तो कॉज ऑफ फोर्टी फाइव की वैल्यू आपको पता है वन बाई रूट टू, और R M S voltage R M S current लिखने के लिए पीक वोल्टेज को रूट टू से डिवाइड भी करना होता है। चलो ये टू से ट्वेंटी कैंसिल हो जाएगा, ऊपर टेन आएगा, तो थाउजेंड बाय रूट टू, इसका एक ही ऑप्शन है वैसे तो, थर्ड ऑप्शन सही आना चाहिए। हाँ फिर भी चेक कर लेते हैं टेन आना कि नहीं आना है। तो ये टेन मतलब wattless component of current, current का वो कंपोनेंट जो वोल्टेज के साथ नाइन्टी डिग्री का एंगल बनाता है, तो दोनों में फेज डिफरेंस आपको फोर्टी फाइव डिग्री दिया था, तो करंट का वो कंपोनेंट जो वोल्टेज के साथ नाइन्टी के एंगल पे है, जिसका पावर नहीं है, जो वॉटलेस कंपोनेंट है, जो करंट वोल्टेज के अलोंग होगा उसका पावर होता है। जैसे रेजिस्टेंस में करंट और वोल्टेज सेम फेज में होते हैं, इंडक्टर कैपेसिटर में करंट और वोल्टेज में नाइन्टी का डिफरेंस रहता है, तो वो कंपोनेंट करंट का जो वोल्टेज के साथ नाइन्टी के एंगल पे आएगा वो कंपोनेंट होगा I into sine forty five degree. तो साइन फोर्टी फाइव का वैल्यू आपको पता है वन बाई रूट टू, तो करंट का आर एम एस वैल्यू आएगा twenty by root two, root two root two करेंगे टू आ जाएगा, ट्वेंटी बाई टू करेंगे तो टेन आ जाएगा।
ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन, लास्ट के पांच क्वेश्चन थे फिल इन the blanks वाले। तो क्वेश्चन था ट्वेंटी वन, एक सीरीज कॉम्बिनेशन है जिसमें इंडक्टर और कैपेसिटर का वैल्यू दिया है, इंडक्टेंस हेनरी में थी, कैपेसिटेंस माइक्रोफैरेड में थी। क्वेश्चन है कितनी फ्रीक्वेंसी पे, फ्रीक्वेंसी वेरिएबल है, करंट मैक्सिमम हो जाएगा। तो वो मैक्सिमम करंट तब होता है जब रेजोनेंस आता है। रेजोनेंस पे फ्रीक्वेंसी होती है one by two pi root of L C. बस वैल्यूज पुट करनी है बेटा, एल का वैल्यू पुट करो हेनरी में, कैपेसिटेंस का वैल्यू पुट करो फैरेड में, तो माइक्रोफैरेड के फैरेड बनाने पड़ेंगे, into ten power minus six आएगा। चलो one by pi, one by pi का स्क्वायर करेंगे, रूट लेंगे तो वन बाय पाई ही आएगा बाहर, है ना। टेन पावर माइनस सिक्स का बेटा रूट लेंगे ten power minus three, pi pi cancel, ten power minus three ऊपर जाके थाउजेंड बन जाएगा, थाउजेंड को टू से डिवाइड करेंगे तो फाइव हंड्रेड। तो इसका आंसर आपको सिर्फ फाइव हंड्रेड लिखना था। चलिए बस ये ध्यान रखना कि जो ऑप्शन है ना उसमें फाइव हंड्रेड लिखना, आपने हर्ट्स नहीं डालना बेटा, ओनली फाइव हंड्रेड। जो क्वेश्चन इंटीजर टाइप है उसमें जो इंटीजर आया वही नंबर फीड करना है, यूनिट नहीं लिखना होता। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है जिसका वैल्यू दिया है three I cap, four J cap plus five K cap. Rod है एक लेंथ फाइव मीटर की, उसको वाई एक्सिस के अलोंग रखा है और उसका मोशन जो है वो एक्स के अलोंग है with speed one metre per second. तो रॉड में इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या आएगा? तो बात वही कि बी एल वी फॉर्मूला जो है उसमें ना बी एल वी तीनों आपस में राइट एंगल पे होने चाहिए। तो रॉड का लेंथ जो है वो वाई एक्सिस के अलोंग गिवन है, motion of the rod X axis के अलोंग गिवन है, तो मैग्नेटिक फील्ड जो जेड एक्सिस के अलोंग होगा, यानी कि जो फील्ड का कंपोनेंट है फाइव के कैप, सिर्फ यही चाहिए हमें, इसने कुछ नहीं करना, थ्री आई कैप ने, फोर जे कैप ने कुछ नहीं करना। तो आप मैग्नेटिक फील्ड का वैल्यू जो है ना फाइव टेस्ला यूज़ करेंगे बस, और इन तीनों को मल्टीप्लाई करना है, बी एल वी करेंगे और आंसर आ जाएगा। तो फाइव मीटर रॉड का length, one metre per second velocity, magnetic field only five use करना है, तो तीनों को मल्टीप्लाई कर लीजिए बेटा, ट्वेंटी फाइव वोल्ट रॉड के अक्रॉस इंड्यूस हो जाएंगे। ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन जो है उसमें बेटा थोड़ा सा I Q आपको यूज़ करना पड़ेगा। चलो मैं धीरे धीरे ड्रॉ करता हूँ। वाई एक्सिस हो गई, एक्स एक्सिस हो गई और जेड एक्सिस हो गई। एक पॉइंट आपको दिया था ए जीरो जीरो जीरो, तो वो तो ओरिजिन हुआ। पॉइंट बी था फाइव जीरो जीरो, यानी कि एक्स एक्सिस पे आएगा। पॉइंट सी था फाइव फाइव, बेटा एक्स एक्सिस के लॉन्ग फाइव, वाई एक्सिस के लॉन्ग फाइव, लेकिन जेड एक्सिस के लॉन्ग नहीं जाना, तो ये सी पॉइंट आ गया। और डी पॉइंट था जीरो सिर्फ वाई एक्सिस पे बेटा फाइव है सिर्फ वाई वाला, बाकी दोनों जीरो हैं, तो वाई एक्सिस पे पॉइंट आएगा ये। ये पॉइंट आ गया डी आपका। ई पॉइंट है जीरो फाइव फाइव, बेटा एक्स नहीं लेना आपने, लेफ्ट को या राइट को नहीं जाना, सिर्फ अपवर्ड जाना है फाइव और जेड के लॉन्ग भी आना है फाइव, तो आपका ये पॉइंट आ गया E. And last is zero zero five, ना एक्स ना वाई, सिर्फ जेड के लॉन्ग जाएंगे फाइव, ये पॉइंट आपका एफ है। इनको मिला के एक लूप बनता है, ये लूप है बेटा येलो कलर का सारा। क्वेश्चन है इस लूप में से टोटल फ्लक्स कितना क्रॉस होगा। तो लूप के जो एरियाज हैं, कुछ एरिया तो इसका एक्स वाई प्लेन में है और कुछ एरिया इसका वाई जेड प्लेन में है, लेकिन है स्क्वायर नो डाउट दोनों। तो फाइव इंटू फाइव करेंगे ट्वेंटी फाइव, ये वाला एरिया भी ट्वेंटी फाइव है, ये वाला एरिया भी ट्वेंटी फाइव है, एरिया दोनों बराबर है। हाँ, लेकिन डायरेक्शन, क्योंकि बताया है आपको एरिया वेक्टर का डायरेक्शन प्लेन को राइट एंगल पे होता है, तो इसका एरिया वेक्टर पॉइंट करेगा अलोंग जेड एक्सिस और इसका एरिया वेक्टर प्लॉट करे, आ, इसका एरिया वेक्टर पॉइंट करेगा अलोंग एक्स एक्सिस। तो एक्स वाले वेक्टर को लिखेंगे ट्वेंटी फाइव आई कैप और वाई वाले, सॉरी जेड वाले को लिखेंगे ट्वेंटी फाइव के कैप। तो अपने पास जो एरिया है लूप का वो दो एरिया से बना हुआ है, तो टोटल एरिया को हम लिखेंगे ट्वेंटी फाइव आई कैप जो एक्स वाई प्लेन में है, सॉरी वाई जेड प्लेन में है, और ये वाला जेड के लॉन्ग पॉइंट कर रहा है प्लस ट्वेंटी फाइव के कैप, और आपको मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ भी दिया है three I cap four K cap. और जब फ्लक्स निकालना है वेक्टर फॉर्म में अगर दिए हों मैग्नेटिक फील्ड और एरिया वेक्टर, तो हमें बी को ए से डॉट करना होता है। डॉट में आप जानते हैं आई वाला आई से मल्टीप्लाई, जे वाला तो है ही नहीं, के वाला के से मल्टीप्लाई, और इनको प्लस करो, टोटल फ्लक्स आ जाएगा वन सेवेंटी फाइव वेबर। चलिए second last question, two cities are hundred kilometre apart. ऐसे बेटा डिस्ट्रीब्यूशन लाइन होती है ना, दो सिटीज़ के बीच में जो डिस्टेंस है वो हंड्रेड किलोमीटर है। एक सिटी से दूसरे सिटी को अपने पावर भेजना है और पर किलोमीटर, एक किलोमीटर डिस्टेंस में जो एनर्जी का लॉस हुआ उसमें क्या था, फाइव वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस रहता है एक किलोमीटर लेंथ में, और एक किलोमीटर का रेजिस्टेंस पॉइंट फाइव ओम है। तो टोटल पावर लॉस पूरी सप्लाई में किलोवाट में कितना हुआ, that was the question. तो पावर लॉस्ट पर किलोमीटर, पावर होती है we square by are. तीन फॉर्मूले थे, V into I, I square into R, यहाँ पे वोल्ट दिए थे और रेजिस्टेंस दिया था, तो V square by R use कर लिया। तो फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, रेजिस्टेंस हुआ बेटा एक किलोमीटर का पॉइंट फाइव, तो पॉइंट हटा के बेटा ऊपर एक जीरो, फाइव से फाइव कैंसिल, तो फिफ्टी what का लॉस हो रहा है पर किलोमीटर में। तो हंड्रेड किलोमीटर में कितने वॉट का लॉस होगा, इंटू लेंथ कर दो, पाँच किलो वाट, राइट। फाइव थाउजेंड वाट आ गया, तीन जीरो छोड़ दो बेटा, किलो वाट में आंसर आ जाएगा। तो आंसर वाज फाइव किलो वाट। अब लास्ट क्वेश्चन, एक हंड्रेड ओम का कॉयल है, उसमें एक ईएमएफ इंड्यूस किया गया बाय चेंजिंग मैग्नेटिक फ्लक्स। तो क्वेश्चन है कि अगर करंट का वेरिएशन टाइम के साथ, ये क्वेश्चन में पहले डिस्कस हो चुका है, एक स्ट्रेट लाइन जो है विद नेगेटिव स्लोप से रिप्रेजेंट हो रहा है, तो total change in magnetic flux in the coil weber में कितना था एसआई यूनिट्स में। तो इंड्यूस्ड ईएमएफ का फॉर्मूला बेटा d phi by d t. Induced EMF को रेजिस्टेंस से डिवाइड कर दें तो करंट आ जाएगा कि कितना करंट चला कॉइल में, तो d phi by d t divide by R. अब जो करंट है वो भी equal to charge flowing per second होता है, d Q by d t, या फिर डी टी को बेटा राइट पे शिफ्ट कर लीजिए तो करंट इनटू टाइम करेंगे तो वो आ जाएगा चार्ज। तो ये आ गया कितना चार्ज फ्लो हुआ। तो हमें इस डायग्राम से निकालना आपको डी फाई है, तो डी फाई जो है वो equal to R into D Q. तो इस डायग्राम से हमने ये निकालना कितना चार्ज फ्लो हुआ। तो area under current time graph होता है चार्ज जो कि पास हुआ सर्किट में से। तो आपको ये ट्रायंगल का एरिया निकालना है, half into base into height कर देंगे, वो आ जाएगा चार्ज जो पास हुआ, उसको रेजिस्टेंस यानी कि हंड्रेड से और मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा फ्लक्स में कितना चेंज आया। तो इसका आंसर आना था बेटा टू फिफ्टी वेबर। चलिए, thank you for joining, that was all in today's lecture. तो जो आपकी गलतियां हैं, मिस्टेक्स आपने की हैं, उनको देख लीजिए कहाँ कहाँ पे आपके कौन से कॉन्सेप्ट्स वीक हैं। बट ये पता उनको जिन्होंने टेस्ट दिया है, जिन्होंने टेस्ट नहीं दिया बेटा उनके लिए उतना यूजफुल नहीं होगा, ऑब्वियस है, उनको बेनिफिट जो है एटी परसेंट ही मिलेगा। जिन्होंने टेस्ट दिया है they would get hundred percent benefited. So my sincere advice, test सारे दीजिए, टेस्ट को मत छोड़िए बेटा। Thank you for joining, have a nice day.